एयरफोर्स की तैयारी करने वालों, पहले लूसेंट की बुक पूरी तरह से कंप्लीट एकदम बढ़िया से लगा लिया जाए, तब कोई और सैंपल पेपर ऊपर वाले जो रहते हैं वो सब लगाया जाएगा। देखिए, हम आपको एक वीडियो में बताए थे, शायद इसके दूसरे वीडियो में बताए थे कि टेन वन से लगाए और टेन एट्टी नाइन तक का गुणनफल वन होता है। यहाँ पर लॉग के रूप में एक क्वेश्चन है, लॉग के रूप में एक क्वेश्चन है। तो लॉग की प्रॉपर्टी, जो मेन मेन प्रॉपर्टी है वो आपको पता होनी चाहिए। तो लॉग की कुछ प्रॉपर्टी हम सोच रहे हैं आपको यहीं पर बता दें, तो पहले लिख लेते हैं तब आपको समझाते हैं। अब देखिए, ये लॉग होता क्या है, लॉग होता क्या है, जब जब मैथ में नई नई समस्याएँ आती हैं तो नए नए चीज़ों का जन्म होता है। अब रमेश, सुरेश, महेश सब बड़ी परेशान थे, सब बड़ी परेशान थे एक बात को लेकर कि अगर उनसे कोई पूछ रहा था कि दो पर घात कितना रखें तो आठ आए, तो वो लोग कहे दो पर घात एक्स इधर आ इधर दो पर घात तीन लिख सकते हैं, यानी एक्स का मान हो जाएगा तीन। फिर सामने वाला पूछ दिया कि दो पर घात एक्स बराबर सात है अगर, तो बताओ एक्स का मान कितना होगा। तो अब रमेश, सुरेश, महेश किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि दो पर घात एक्स बराबर सात हो तो सकता है, नॉट पॉसिबल तो ये है नहीं, तो लेकिन पता ही नहीं चल रहा है कि एक्स का मान क्या रखा जाए। अगर दो रखेंगे तो मिलेगा चार, और तीन रखेंगे तो सीधे आठ, बिचवा में सात कैसे मिलेगा ये पता नहीं चल रहा था। तो लाख का जन्म करा दिए सब। तो जब लाख का जन्म कराए तो कहे कि ऐसा है, इसको हम लोग लिखने का एक नया स्टाइल बना रहे हैं, लिखने का नया स्टाइल बना रहे हैं, इसको हम लॉग लगा के लिखेंगे और आधार अपनी जगह पे रखेंगे टू, इस सात को छटका देंगे इधर, सात इधर आ जाएगा, अब बराबर एक्स होगा, बराबर एक्स होगा, यानी जो एक्स का मान तीन आया था यहाँ पे एकदम बढ़िया से, यहाँ पर एक्स का मान आएगा लॉग सेवन बेस टू, यानी लॉग क्या होता है, लॉग होता है घातांक को लिखने का एक नया तरीका, नया स्टाइल जो हमें घात की जानकारी देता है। लॉग क्या होता है, लॉग होता है, फिर से एक बार सुन लीजिए, घातांकीय रूप एक ठो होता है, एक ठो हो गया लघुगणकीय रूप। लघुगणकीय रूप किस काम में आएगा, जब दो पे घात सात दे देंगे, सत्रह दे देंगे, अठारह दे देंगे, पता नहीं चलेगा दो पर घात कितना रखा जाए, तो लॉग लगा देंगे। लॉग लगा के लिख देंगे तो वो घात की जानकारी देता है, घात की जानकारी देता है। तो लॉग होता है घातांकीय रूप को लिखने का एक नया तरीका। और लॉग का हमेशा एक ठो आधार होता है, लॉग का हमेशा एक ठो आधार होता है। और लॉग लघुगणकीय रूप को आप बदल सकते हैं घातांकीय रूप में, और घातांकीय रूप को बदल सकते हैं लघुगणकीय रूप में। अब लॉग के कुछ लिमिटेशन होते हैं। लॉग के साथ वाली जो चीज़ है, लॉग के साथ वाली चीज़ वो कभी जीरो नहीं होती, जीरो नहीं होती है कभी, और कभी जीरो से छोटी भी नहीं होती, ऋणात्मक नहीं होती है कभी, हमेशा जीरो से बड़ी होती है। हमेशा लॉग के साथ धनात्मक चीज़ लिखा जाता है, लेकिन लॉग के साथ जीरो नहीं लिख सकते हैं, लेकिन लॉग का मान जीरो हो सकता है। लॉग के साथ ऋणात्मक चीज़ नहीं लिख सकते हैं, लेकिन लॉग का मान ऋणात्मक हो सकता है। तो लॉग एक, लॉग एक का मान जीरो होता है। पहला चीज़ ये याद कर लीजिए, लॉग का कोई भी आधार हो, A B C D F G H ten five two E कुछ भी हो, लॉग एक का मान सदैव जीरो। और अगर ये दोनों संख्याएं समान हो जाएं, देख रहे हैं ना, अगर ये दोनों संख्याएं समान हो जाएं तो उस लॉग का मान वन होता है, उस लॉग का मान वन होता है। अच्छा, तीसरा प्रॉपर्टी, अगर दो लॉग आपस में जुड़ रहे हों और दोनों का जो आधार है वो समान है, तो उसको आप एक लॉग में बदल सकते हैं, साथ में जो संख्याएं हैं उनका गुणा करना पड़ेगा। और अगर दो लॉग घट रहे हों, दो लॉग घट रहे हों तो क्या करना पड़ेगा, लेकिन आधार समान होना चाहिए दोनों का, तभी नियम लगेगा। दो लॉग घट रहे हों और उनका आधार समान हो तो संख्याओं का भाग हो जाता है। अच्छा, पांचवा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी लॉग का क्या है, बहुत सारा है लेकिन पांच आपको बता रहे हैं अभी। लॉग के साथ संख्या पर अगर कोई घात है, लॉग के साथ संख्या पर अगर कोई घात है तो वो घात आगे आ जाता है, यानी उस घात से इस पूरे लॉग में गुणा हो जाता है। तो ये पांच नियम है लॉग से रिलेटेड जो आपको हमेशा याद रखनी है। अब हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक बात और आपको बताए थे कि टेन वन से लगाए टेन एट्टी नाइन तक का गुणनफल वन होता है, वो वाला वीडियो देख लीजिएगा। टेन वन से लगाए टेन एट्टी नाइन तक का गुणनफल वन होता है, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए यही लगाना है इकतीसवां क्वेश्चन। अब इकतीसवां क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं है। देखिए कई ठो लाग हैं, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, कई ठो लाग हैं और सब आपस में जुड़ रहे हैं, सब आपस में जुड़ रहे हैं। तो जब कई लॉग जुड़ते हैं तो उसको आप सिंगल लॉग में बदल सकते हैं, लेकिन संख्याओं का हो जाएगा गुणा। तो पहले वाले लॉग के साथ है टेन वन डिग्री, दूसरे वाले के साथ है टेन टू डिग्री, तीसरे वाले के साथ टेन थ्री डिग्री, ऐसे ही करते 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 टेन नवासी तक गया है, नवासी और एक नब्बे, हाँ नवासी, एट्टी नाइन तक गया है। अब टेन वन से लगाए टेन एट्टी नाइन तक का गुणनफल वन होता है और लॉग वन का मान ज़ीरो होता है, लॉग वन का मान ज़ीरो होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ज़ीरो। ज़ीरो पे आप लगा देंगे टिक, चले आएंगे घर। अगला क्वेश्चन, बत्तीसवां क्वेश्चन, बत्तीसवां क्वेश्चन एकदम बढ़िया आरामदायक क्वेश्चन है। बत्तीसवां क्वेश्चन क्या है, ये देखिए कॉस कॉस है, यहाँ साइन साइन है, आई sine A minus sine B, I sine A plus sine B, तिरछे में गुणा, एकदम बेहतरीन चीज़ मिलने वाला है। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों का गुणनफल एलसीएम ले लेंगे। तो cos A plus cos B और गुणे sine A minus sine B, ये हो जाएगा एलसीएम। अब साइन ए ऐसे तिरछे में गुणा होगा, तो जब A plus B A minus B का फार्मूला लगेगा तो ये हो जाएगा sine square A minus sine square B, sine square A minus sine square B. Sine A plus sine A plus sine B में जब इसका गुणा होगा तो ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में, A square minus B square का फार्मूला लग जाएगा। अब बीच में लगेगा प्लस, और जब इन दोनों का गुणा होगा तब भी वही होगा, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, हो जाएगा A square minus B square. तो आगे क्या लिखना है, cos square A minus cos square B, cos square B, cos square B. अब देखिएगा करामात है, sine square theta plus cos square theta हो जाएगा वन, और फिर माइनस है, देखिए दोनों में से माइनस कॉमन है, जब आप माइनस कॉमन लेंगे तो sine square B plus cos square B, तो फिर sine square theta plus cos square theta one हो जाएगा। अब नीचे कुछ रहे, अगर ऊपर वन माइनस वन जीरो हो गया है तो उसके बटे में कोई भी रियल नंबर रहे इसका मान जीरो ही आएगा, यानी कि आपको जीरो पे टिक लगा देना है। तो बत्तीसवें क्वेश्चन का आंसर हो गया जीरो। अब तैंतीसवां क्वेश्चन, अब तैंतीसवां क्वेश्चन जो लगाना है हम लोगों को वो है टेन प्लस साइन बराबर एम। ये टेंथ क्लास का बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, इसलिए आपको इसको याद रखना चाहिए। याद रखिए, ऐसे देखिए लिख रहे हैं, याद करो, रुकिए, हाँ याद करो, क्या याद करो कि अगर sine theta plus cos theta बराबर एम है और sine theta minus tan plus sine अगर एम है और टेन माइनस साइन अगर एन है तो M square minus N square का मान होता है फोर रूट एम एन। ये आपको एकदम याद रखना चाहिए क्योंकि ये टेंथ का बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, बोर्ड वोर्ड की तैयारी करने वाले ही क्वेश्चन लगा के जरूर जाते हैं।
तो अगर आपको याद रहेगा, वो कंपटीशन में बहुत फेमस क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, तो उनको वहाँ बैठ के लगाएंगे, बहुत टाइम लगेगा। ये जानते हैं टेंथ क्लास में कम से कम आठ नंबर में आता है, ये आठ नंबर का क्वेश्चन है टेंथ क्लास का। तो सोच लीजिए डेढ़ पन्ने का क्वेश्चन होगा, तब ना आठ नंबर मिलेगा बोर्ड में। इतना लंबा क्वेश्चन कंपटीशन में दे दिया, तो इतना लंबा क्यों दिया? इतना लंबा इसलिए दिया क्योंकि वो मान के चल रहा है कि जो बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है वो कंपटीशन की तैयारी करने वाले तैयार करके आएंगे, याद करके आएंगे। जैसे फार्मूला याद किया जाता है उसी तरह से कुछ क्वेश्चन भी याद करना पड़ता है। लेकिन इसका मेथड भी आप जानना चाह रहे होंगे कि कैसे लगेगा, तो मेथड भी आपको बत-, मेथड तो आपको बता ही दे रहे हैं, लेकिन जो है आपको ये भी हम सजेशन कर रहे हैं कि आपको इसको याद कर लेना चाहिए कि इसका यही आंसर होगा, क्योंकि ये अति पॉपुलर क्वेश्चन है। तो चलिए हम आपको सॉल्यूशन बताते हैं। अगर tan theta plus sine theta है एन नहीं एम, और tan theta minus sine theta n, तो m square minus n square का मान कितना होगा? अब देखिए m square minus n square का मतलब होगा एक ब्रैकेट में m plus N और एक ब्रैकेट में m minus N. जब आप m में n को जोड़ेंगे तो साइन कट जाएगा और टू टेन थीटा बचेगा। क्या बचेगा? Two tan theta. तो इसका मान आपको मिलेगा टू टेन थीटा। और अगर m में से n को घटाएंगे तो घटाने पे चिन्ह बदलेगा तो टेन कट जाएगा, बचेगा टू साइन थीटा। इस तरह से आपको मिलेगा four tan theta sine theta. अब हाई स्कूल के बच्चे क्या करते हैं, इसको यहीं पे छोड़ देते हैं और उनको सिद्ध करने के लिए मिला रहता है कि ये बराबर होगा फोर रूट एम एन, तो इसलिए वो राइट हैंड साइड में अब मान रखते हैं। अब आपको प्रूव करने के लिए मिलेगा नहीं, आप याद करने के लिए तैयार नहीं हैं, तो अलग-अलग विकल्प पे रख के देखना पड़ेगा कौन सही है। तो जो पहला विकल्प है एम एन, वो भी रूट में, उसको जब आप चेक करेंगे तो पता चलेगा रूट में अगर हम लोग एम में एन का गुणा करें, एम में एन का गुणा करें तो एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, ये हो जाएगा पहले वाले का वर्ग माइनस दूसरे वाले का वर्ग।
अब जब इस टेन को बदलेंगे साइन बाई कॉस में, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा माइनस है साथ में साइन स्क्वायर थीटा, ठीक। अब क्या करेंगे, साइन स्क्वायर थीटा जब आप कॉमन लेंगे, साइन स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे रूट के अंदर अंदर, साइन स्क्वायर थीटा कॉमन लेने पर यहाँ बचेगा one upon cos, one upon cos होता है सेक, सेक स्क्वायर थीटा, और माइनस यहाँ पर क्या बचेगा वन, और sec square theta minus one आपको याद रखना है, कई बार पहले भी आ चुका, sec square theta minus one होता है टेन स्क्वायर थीटा। तो साइन स्क्वायर थीटा का वर्गमूल हो जाएगा साइन थीटा और टेन स्क्वायर थीटा का वर्गमूल हो जाएगा टेन थीटा। साइन थीटा गुणे टेन थीटा आ गया। और आप जब m square minus n square लगाए थे तो विकल्प आप चेक कर रहे थे तो साथ में चार भी था, यानी रूट एम एन जब आप निकाले तो उस चार की कमी है, यानी कि रूट एम एन न होकर होना चाहिए था फोर रूट एम एन। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि ये फोर रूट एम एन वाला ही आंसर सही है। लेकिन हमारी राय है कि आप इसको, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको याद कर लें, ठीक। अब तैंतीस हो गया, अब चौंतीसवें की तरफ बढ़ते हैं। पहले इसको डिलीट, और देखिए यही चौंतीसवां क्वेश्चन लगाना है। चौंतीसवां क्वेश्चन, चौंतीसवें क्वेश्चन में है साइन स्क्वायर पंद्रह, साइन स्क्वायर तीस, फिर साइन स्क्वायर पैंतालीस, फिर साइन स्क्वायर साठ और साइन स्क्वायर पचहत्तर। इसमें से किसका किसका मान आप याद रखते हैं? साइन तीस का याद रखते हैं वन बाई टू, साइन पैंतालीस का one by root two, sine साठ का root three by two, sine पचहत्तर और साइन पंद्रह का मान भी याद रखा जाता है, लेकिन उतना बड़ा मान का वर्ग करना ठीक नहीं रहेगा। आपको एक फार्मूला बताते हैं, दो साइन स्क्वायर अगर जुड़ रहे हों, इसको याद कर लीजिएगा, दो साइन स्क्वायर अगर जुड़ रहे हों और उनके साथ जो कोण दिया हो, उनके साथ जो कोण दिया हो उसमें नब्बे का डिफरेंस हो, या आप कह सकते हैं उनका योगफल नब्बे हो। अगर दो साइन का वर्ग जुड़ रहा हो और कोणों का योग नब्बे हो, जैसे साइन स्क्वायर पंद्रह है और साइन स्क्वायर पचहत्तर है, तो साइन स्क्वायर पंद्रह और साइन स्क्वायर पचहत्तर, पंद्रह पचहत्तर कितना होता है नब्बे, इसका मान वन हो जाएगा, ठीक। और अगर साइन स्क्वायर तीस और साइन स्क्वायर साठ, तीस और साठ का वैसे तो आप याद रखते हैं, लेकिन अब नया चीज़ बता दिए हैं तो वही क्या जब नया नया साइकिल खरीदाएगा तो बगल में ब्रेडो लेने जाना होगा तो उसी से जाएंगे। तो साइन स्क्वायर तीस और साइन स्क्वायर साठ, इसका मान हो जाएगा वन। उसके बाद क्या बचा, उसके बाद आपका बचा साइन स्क्वायर पैंतालीस, तो साइन स्क्वायर पैंतालीस हो जाएगा वन बाई टू, क्योंकि साइन पैंतालीस का मान होता है वन बाई रूट टू, अब उसका वर्ग कर देंगे तो वन बाई टू, तो ये हो जाएगा टू और प्लस एक को दो से भाग देंगे तो जीरो दशमलव पाँच, यानी ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच। तो दो दशमलव पाँच पे आपको टिक लगा देना है। बढ़िया बात बताए ना, बढ़िया बात ये बताए कि दो साइन स्क्वायर जुड़ेंगे तो वन हो जाएगा, अगर उनके साथ जो कोण हैं उनका योगफल नब्बे अंश आए तो कहीं भी आप इसको लगा सकते हैं। अब आगे की पढ़ाई से पहले आपको कुछ फार्मूले याद करने हैं। याद कर लीजिए, साइन ए प्लस बी का फार्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B. Sine A plus B का फार्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B. और साइन ए माइनस बी का याद कीजिए, बीच में माइनस रहेगा, यानी sine A cos B minus cos A sine B. Cos A plus B का फार्मूला जो होता है उसमें पहले दोनों कॉस होगा फिर दोनों साइन, उल्टा होता है, प्लस वाले में बीच में माइनस होगा और माइनस वाले में बीच में प्लस होगा। फिर टेन ए प्लस बी का फार्मूला याद करिए, इसको लिखिएगा और याद करिएगा। टेन ए प्लस बी का फार्मूला होता है tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. अगर यहाँ बीच में माइनस है तो ऊपर माइनस रहेगा और नीचे प्लस। तो ये छः ठो फार्मूला याद करना है, कौन कौन, sine A plus B, sine A minus B, cos A plus B, cos A minus B, tan A plus B, tan A minus B. फिर कॉट वाला भी बता देंगे, कॉट वाला भी होता है, अभी फ़िलहाल इतना। तो अब हम लोगों को जो क्वेश्चन लगाना है वो लगाया जाए, इसको याद कर लीजिएगा ज़रूर से। अब देखिए यही क्वेश्चन लगाना है पैंतीसवां। इस पैंतीसवें क्वेश्चन में क्या है, एक साइन फिर कॉस फिर कॉस फिर साइन। अगर आप पचास को ए की तरह देखें, पचास बराबर ए, और जो दूसरा कोण है दस, उसको बी की तरह देखें, उसको बी की तरह देखें, पचास को देखें ए की तरह और दस को देखें बी की तरह, तो आपको क्या दिखने लगेगा, साइन पचास की जगह ए, कॉस दस की जगह बी प्लस कॉस पचास की जगह ए, फिर साइन, फिर साइन है ना, देखिए साइन है, साइन दस की जगह बी, तो sine A cos B plus cos A sine B, ये फार्मूला होता है साइन ए प्लस बी का, साइन ए प्लस बी का फार्मूला लग गया। अब साइन, ये तो बड़ा लंबे में कर रहे हैं आप लोग, इतना लंबा नहीं करेंगे, लेकिन सिखाते समय पहले लंबे में कर दे रहे हैं। ए की जगह रखना है आपको पचास और बी की जगह रखना है आपको दस, तो ये हो जाएगा साइन साठ, और साइन साठ का मान याद रखना है आपको, साइन साठ का मान होता है रूट थ्री बाई टू, यानी रूट थ्री बाई टू पे टिक लग जाएगा। ये बेसिक तरीका है लगाने का, आप तो ऐसे ही देख के बता देंगे। अब इसके बाद sine A cos B plus cos A sine B होता है साइन ए प्लस बी, यानी कि पचास दस साठ, और साइन साठ का मान होता है रूट थ्री बाई टू। तो आज लॉग का कॉन्सेप्ट दिया गया, उसको आपको याद करना है, पांच ठो लॉग के गुण। फिर उसके बाद आपको त्रिकोणमिति का छः फार्मूला बताया गया है, A plus B A minus B करके, वो याद करना है। और ये पांच क्वेश्चन लगाकर प्रैक्टिस करनी है, तब अगले वीडियो में आगे बढ़ा जाएगा।